नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस Video में आपको बताऊंगा maths यानी गणित के दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है दोस्तों प्रतिशत। और दोस्तों इस Video में हम प्रतिशत के उन प्रश्नों को देखेंगे जिन प्रश्नों को दोस्तों Solve करने में पाँच से छः मिनट लगते हैं। उन प्रश्नों को कैसे Solve करें दोस्तों बिना पेन उठाए, वो भी मात्र दो सेकेंड के अंदर। और ये प्रश्न दोस्तों सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, सभी परीक्षाओं में बार बार ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं प्रतिशत के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है और बार बार दोस्तों ये पेपर में पूछा जाने वाला प्रश्न है। तो देखिए प्रश्न पढ़िए और दोस्तों इसके लिए मैं बता रहा हूं आपको बिना पेन उठाए Solve करना है मात्र दो सेकंड में। तो प्रश्न कह रहा है दोस्तों, एक परीक्षा में सत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में और पचहत्तर परसेंट विद्यार्थी गणित में उत्तीर्ण हुए। उत्तीर्ण हुए का मतलब पास हुए। यदि पाँच परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए हो, अनुत्तीर्ण का मतलब क्या हो गया, फेल हुए हो, तो ज्ञात कीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए। तो दोस्तों इसको Solve करने के लिए मैं आपको आसान तरीका बता रहा हूं। पहले दोस्तों आप कैसे Solve करते थे, इसके लिए वेन डायग्राम बनाते होंगे, फिर एक विषय में पास एक विषय में फेल ऐसे करके निकालते होंगे और इस टाइप से Solve करने में आपके पाँच से छः मिनट लगते होंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको ऐसे Solve नहीं करना है, आपको Solve कैसे करना है मैं बता रहा हूं, बिना पेन उठाए Solve करना है और मात्र दो सेकंड के अंदर इसका जवाब देंगे। देखिए प्रश्न पहले पढ़ेंगे कि क्या कह रहा है। प्रश्न में लास्ट में देखिए पूछ क्या रहा है, तो कह रहा है तो ज्ञात कीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए, यानी कि दोनों विषयों में कितने परसेंट पास हुए हमें बताना है। जब कभी भी दोस्तों पेपर में ये प्रश्न आए तो आपको वेन डायग्राम नहीं बनाना है, बस लास्ट वाले लाइन को देखना है। प्रश्न में पूछ क्या रहा है, प्रश्न में पूछ रहा है तो कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण, दोनों विषयों में जब कभी भी दोस्तों पास पूछे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे भी पहले में भी पास लेना है, यानी कि पहला विषय क्या है अंग्रेजी में भी पास लेंगे और दूसरा क्या है गणित, गणित में भी पास लेंगे। उसके बाद तीसरा यानी कि दोनों विषयों में क्या लेंगे दोस्तों अनुत्तीर्ण यानी कि फेल लेंगे और तीनों को जोड़ के सौ घटा देंगे, आपका आंसर आ जाएगा बिना वेन डायग्राम बनाए मात्र दो सेकंड के अंदर। समझिए एक बार और, एक बार और समझ लीजिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए यानी कि पास हुए। तो पहले हम लेंगे यहाँ पे पास, पहले विषय में पास, फिर लेंगे दूसरे विषय में पास, उसके बाद तीसरे में क्या लेंगे दोस्तों यानी दोनों विषयों में फेल, तीनों को जोड़ के सौ घटा देंगे। तो आइए अब करते हैं Solve इसको। देखिए समझाने के लिए लिख रहा हूं लेकिन इसमें लिखने वाली कोई बात नहीं है। देखिए कह रहा है सत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में और पचहत्तर परसेंट विद्यार्थी गणित में उत्तीर्ण हुए। तो हम क्या करेंगे, पहले में भी उत्तीर्ण दूसरे में भी उत्तीर्ण, दोनों जगह उत्तीर्ण दिया है तो पहले लिख लेंगे सत्तर परसेंट ये लिख लेंगे, फिर प्लस क्या लिख लेंगे दोस्तों पचहत्तर परसेंट क्या हुए गणित में पास हुए, तो इसको भी हम लिख लेंगे प्लस पचहत्तर, सब Percentage में है, ठीक है।
उत्तीर्ण हुए और पाँच परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण। तो तीसरे यानी कि दोनों विषयों में हमें क्या लेना है, अनुत्तीर्ण लिया है और अनुत्तीर्ण दिया भी है, अनुत्तीर्ण लेना है, अनुत्तीर्ण दिया भी है। अब प्लस हम क्या कर लेंगे, पाँच, ठीक है। और इन तीनों को दोस्तों जोड़ के हम क्या करेंगे, इसमें से सौ माइनस कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। तो सत्तर पचहत्तर जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतालीस, और पाँच जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा। माइनस क्या करना है आपको, सौ कर देना है। तो माइनस सौ कर देंगे, यानी 150 में से 100 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 50 परसेंट आ जाएगा। यानी कि 50 परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए, पास हुए। तो 50 परसेंट दोस्तों किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो क्या दोस्तों इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। देखिए अब एक बार और समझाता हूं। प्रश्न कह रहा है कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए, तो हम क्या लेंगे, पहले विषय में उत्तीर्ण, दूसरे विषय में उत्तीर्ण और फिर तीसरी जगह क्या लिखेंगे, दोनों विषयों में फेल, यानी कि दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण। तीनों को जोड़ के उसमें से सौ घटा देंगे, आंसर आ जाएगा बिना वेन डायग्राम बनाए। तो सत्तर जोड़ लेंगे और सत्तर प्लस पचहत्तर प्लस पाँच जोड़ेंगे, सत्तर पचहत्तर कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतालीस और एक सौ पैंतालीस और ये पाँच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ पचास हो गया और एक सौ पचास में से सौ घटा लेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, पचास परसेंट आ जाएगा। पचास परसेंट किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। पेपर में आएगा दोस्तों तो एकदम अच्छे से Solve भी कर लेंगे और दोस्तों इसको पेन उठाने की जरूरत भी नहीं है और मात्र कुछ ही सेकंड में इसका आंसर भी दे लेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और भी आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के भी प्रश्न पूछे जाए तो पेन उठाने की तब भी जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए प्रश्न कह रहे किसी परीक्षा में बावन परसेंट विद्यार्थी हिंदी में तथा बयालीस परसेंट अंग्रेजी में फेल हुए। क्या हुए? फेल हुए। यदि सत्रह परसेंट विद्यार्थी इन दोनों विषयों में फेल हुए हो तो कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए? क्या पूछ रहा है प्रश्न को, लास्ट वाली लाइन को हम देखेंगे, कभी भी प्रश्न पूछे तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए, पास पूछ रहे हैं ना, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, पास के लिए अभी बताया पिछले क्वेश्चन में, पहले में भी पास लेंगे विषय में, दूसरे में भी पास लेंगे और दोनों में क्या लेंगे, फेल। तीनों को जोड़ के सौ घटा देंगे, आंसर आ जाएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा बिना वेन डायग्राम बनाए कुछ ही सेकंड के अंदर। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, प्रश्न पूछ रहा है एक बार और समझ लीजिए, कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए, तो हम लेंगे बावन परसेंट। यहाँ पे क्या हुए हैं दोस्तों, बावन परसेंट हिंदी में तथा बयालीस परसेंट अंग्रेजी में फेल हुए हैं, तो दोनों जगह हम पास लेंगे। जब बावन परसेंट दोस्तों विद्यार्थी हिंदी में यानी कि फेल हुए हैं तो कितने परसेंट पास हुए होंगे, 48 परसेंट। कैसे हम पता किए? 100 परसेंट टोटल होंगे विद्यार्थी हिंदी में पास होने वाले या फेल होने वाले, हिंदी पढ़ने वाले। टोटल विद्यार्थी कितने हैं? 100 परसेंट है ना। 100 परसेंट में बावन परसेंट जब फेल हो गए तो कितने परसेंट पास हुए होंगे? 48 परसेंट। और अंग्रेजी में क्या है दोस्तों? बयालीस परसेंट अंग्रेजी में फेल हुए हैं, तो पास कितने हुए होंगे? इसको क्या करेंगे? 100 से घटा लेंगे तो 58 परसेंट आ जाएगा। क्या आ जाएगा? 58 परसेंट क्या हो जाएगा? पास हुए होंगे। यानी बयालीस परसेंट जब फेल हुए तो 58 परसेंट क्या हो गए? पास हुए। और दोनों विषयों में क्या लेंगे देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे पूछ रहा है ना दोनों विषयों में पास, तो यहाँ पे दोनों विषयों में क्या लेंगे? फेल लेंगे। सत्रह परसेंट विद्यार्थी इन दोनों विषयों में फेल हुए, तो यहाँ सत्रह परसेंट दिया ही है फेल, तो प्लस क्या कर लेंगे दोस्तों? सत्रह लिख लेंगे। और इन तीनों को जोड़ के दोस्तों क्या करेंगे, इसमें से हम सौ घटा लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा कि कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए। तो अड़तालीस और अंठावन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे देखेंगे पचास चालीस नब्बे आठ आठ सोलह एक सौ सोलह यानी एक सौ छः हो जाएगा। एक सौ छः और सत्रह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों? एक सौ छः सत्रह एक सौ तेईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? एक सौ तेईस। और एक सौ तेईस में से हम क्या करेंगे? सौ घटा लेंगे। एक सौ तेईस में से जब सौ घटाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों? ट्वेंटी थ्री यानी कि तेईस परसेंट आ जाएगा। तेईस परसेंट विद्यार्थी क्या हो जाएंगे? दोनों विषयों में पास हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों? सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। कैसे समझे दोस्तों, एक बार और समझा देता हूं। इस टाइप के प्रश्न क्योंकि बार बार पूछे जाते हैं और आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा लिखना है, तुरंत आंसर दे लेंगे। देखिए प्रश्न कह रहा है तो कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए। जब कभी भी दोस्तों दोनों विषयों में पास पूछे, ठीक है, तो क्या करेंगे? पहले विषय में भी पास लेंगे, दूसरे विषय में भी पास लेंगे और दोनों विषयों में क्या लेंगे? फेल लेंगे। तीनों को जोड़ के सौ घटा देंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, बावन परसेंट यहाँ पे जब फेल हुए हैं तो कितने परसेंट पास हुए होंगे? 48 परसेंट पास हुए होंगे, प्लस कर लेंगे। और 42 परसेंट अंग्रेजी में फेल हुए हैं तो कितने परसेंट पास हुए होंगे? 58 परसेंट पास हुए होंगे। और दोनों विषयों में हमें फेल लेना है, 17 परसेंट विद्यार्थी इन दोनों विषयों में फेल दिया ही है, तो प्लस हम क्या कर लेंगे? 17 लिख लेंगे, इन तीनों को जोड़ लेंगे और इसमें से क्या करेंगे? 100 घटा लेंगे और जो आपका आंसर आएगा वही आंसर आ जाएगा। अड़तालीस अंठावन कितना हो जाएगा? 106 और 17 जोड़ेंगे तो 106 17 कितना होता है? 123 होता है। 123 में से हम 100 घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा? 23 परसेंट। तो यही 23 परसेंट दोस्तों विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए हैं। और 23 परसेंट किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर डी में है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। पेपर में आएगा दोस्तों तो एकदम अच्छे से Solve भी कर लेंगे। और दोस्तों इसके लिए क्या आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। आप इसे ओरल ही यानी कि मौखिक ही Solve कर लेंगे बिना वेन डायग्राम बनाए। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखने से पहले आपके लिए एक बहुत ही अच्छी ई बुक है। ई बुक के बारे में बता देता हूं दोस्तों, आपके आगामी जो भी परीक्षा है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो पहले ई बुक देख लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताता हूं।
दोस्तों एक ई बुक आई हुई है, पंचम पब्लिशर की ई बुक है दोस्तों। ये आपके आगामी जो भी परीक्षा होने वाले हैं, RPF एसआई या कांस्टेबल SSC GD देंगे, UP POLICE देंगे, एसआई देंगे, वीडियो की एग्जाम देंगे, लेखपाल, RAILWAY या अदर कोई सा भी दोस्तों एग्जाम देंगे SSC का, तो सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण ई बुक है, क्योंकि दोस्तों इस ई बुक में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों इस ई बुक में आपको और क्या मिलेगा बता दूं दोस्तों, दस प्रैक्टिस सेट मिलेंगे पचास पचास क्वेश्चन के दोस्तों। प्रैक्टिस सेट के तुरंत नीचे आंसर भी सबका लिखा हुआ है दोस्तों। और बता दूं दोस्तों दस वन लाइनर सेट मिलेंगे। वन लाइनर सेट का मतलब क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन आंसर, दस सेट ऐसे मिल जाएंगे, टोटल बीस सेट मिलेंगे दोस्तों। एक हज़ार प्लस क्वेश्चन होंगे दोस्तों। और क्वेश्चन कहाँ से लिए गए हैं दोस्तों, तो साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरल अवेयरनेस के हैं और करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट इस दोस्तों इसमें क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो आपके पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। और दोस्तों इसमें सारे प्रश्न पूछे गए ही हैं। दोस्तों इस ई बुक की कीमत मार्केट में अगर जो देखें और कहीं से लेंगे दोस्तों लगभग एक सौ पचास रुपये में मिलेगी, लेकिन दोस्तों आपको ये आपके लिए ये ई बुक है मात्र पच्चीस रुपये में। मात्र पच्चीस रुपये में दोस्तों आप इसको ले कहाँ से सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, कमेंट बॉक्स में भी दे दिया हूँ। आप कहीं से भी दोस्तों इस ई बुक को मात्र पच्चीस रुपये में ले सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं, डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है, नहीं समझ में आता है कि कैसे ले, तो दोस्तों पंचम पब्लिशर के यहाँ पे नंबर दिया गया है eight double one five eight double zero four double eight. इस नंबर पे दोस्तों आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक बहुत ही अच्छी है, इस ई बुक को मैं खुद देखा हूं दोस्तों, आपके एग्जाम के लिए बहुत फायदेमंद होने वाली है। तो दोस्तों अगर जो आपके एग्जाम में टाइम है तो एग्जाम के पहले पहले दोस्तों इस ई बुक को जरूर लेके पढ़ लीजिएगा, आपको काफ़ी एग्जाम में फायदा मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस, इसमें जो भी प्रश्न है किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए दोस्तों इस ई बुक को आप जरूर पढ़िएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अलग टाइप का थोड़ा सा है, देख लीजिए उसी टाइप का है, लेकिन यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा है लास्ट में बता दूं कि कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में फेल हुए। उधर तो आप देखें दो क्वेश्चनों में क्या था कि कितने परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में पास हुए, यहाँ पे है दोनों विषयों में फेल हुए। तो पहले क्वेश्चन पढ़िए, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे Solve करना है बिना पेन उठाए, बिना वेन डायग्राम बनाए, वो भी मात्र दो सेकेंड के अंदर। प्रश्न है दोस्तों, किसी परीक्षा में बीस परसेंट छात्र विज्ञान में तथा पंद्रह परसेंट गणित में फेल हुए हैं। यदि तिहत्तर परसेंट छात्र इन दोनों विषयों में पास हुए हो तो कितने प्रतिशत छात्र इन दोनों विषयों में फेल हुए? तो दोस्तों इसके लिए आप क्या करेंगे मैं आपको बता दूं, लास्ट वाली लाइन आप एक बार पढ़ेंगे। लास्ट वाली लाइन कह रहा है कितने प्रतिशत छात्र इन दोनों विषयों में फेल हुए।
तो दोनों विषयों में जब कभी भी फेल पूछे तो हम लेंगे पहले विषय में फेल, फिर दूसरे विषय में भी फेल लेंगे, और तीसरा यहाँ जो दोनों विषयों में है वहाँ पे क्या लेंगे, पास लेंगे, ठीक है। जस्ट इसका विपरीत लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे दोनों विषयों में फेल पूछ रहा है तो यहाँ पे दोनों विषयों में हम क्या लेते हैं, पास लेते हैं, और यहाँ पे दोनों पहले में भी फेल और दूसरे में भी फेल और तीसरे में यानी पास, बस लेके तीनों को जोड़ देते हैं और सौ घटा देंगे, तुरंत आपका आंसर आ जाएगा बिना वेन डायग्राम बनाए। देखिए तो इसके लिए क्या करेंगे, प्रश्न कह रहा है कितने परसेंट छात्र दोनों विषयों में फेल हुए। तो देखिए यहाँ पे हम पहले लेंगे फेल। तो देखिए कह रहा है किसी परीक्षा में बीस परसेंट छात्र विज्ञान में तथा पंद्रह परसेंट गणित में फेल हुए। तो फेल तो पहले ही दिया है, बीस परसेंट कितना हुआ है, विज्ञान में फेल हुए, तो इसको लिख लेंगे प्लस बीस और फिर प्लस लिख लेंगे। गणित में कितने परसेंट फेल हुए हैं, पंद्रह परसेंट फेल हुए हैं, तो प्लस लिख लेंगे पंद्रह और फिर प्लस क्या लिखेंगे, दोनों विषयों में पास लिख लेंगे। तो तिहत्तर परसेंट छात्र इन दोनों विषयों में पास हुए, तो यहाँ पे पास दिया ही है तो हमें कुछ नहीं इसमें बदलना है, इसको हम लिख लेंगे प्लस तिहत्तर। अब क्या करेंगे, इन तीनों को हम जोड़ लेंगे और जोड़ के क्या करेंगे, सौ घटा लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए बीस और पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना होगा दोस्तों, पैंतीस होगा, और पैंतीस और तिहत्तर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ आठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक सौ आठ। एक सौ आठ में से हम क्या करेंगे, सौ घटा लेंगे। जब एक सौ आठ में से सौ घटाएंगे तो आंसर आ जाएगा क्या, आठ, यानी कि एट परसेंट छात्र क्या हो जाएंगे दोस्तों, दोनों विषयों में फेल। तो आठ परसेंट कहाँ दिया है, आठ परसेंट ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो यही आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस प्रश्न को भी आप एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। तो क्या दोस्तों इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। देखिए मैं आपको बताता हूं पेन कैसे क्यों नहीं उठाना है। प्रश्न कह रहा है कितने परसेंट छात्र इन दोनों विषयों में फेल हुए। फेल के लिए जब पूछे तो पहले विषय में भी फेल लेंगे, दूसरे विषय में भी फेल लेंगे और तीसरा यानी दोनों विषयों में पास, और तीनों को जोड़ के सौ घटा देंगे। तो यहाँ पे आपको कुछ भी बदलना नहीं है। यहाँ पे भी फेल दिया है बीस परसेंट, यानी कि विज्ञान में भी फेल है, पंद्रह परसेंट गणित में भी फेल है और तिहत्तर परसेंट छात्र दोनों विषयों में पास है। तो इसमें आपको कुछ नहीं बदलना है, तीनों को जोड़ लेना है और सौ घटा देना है। बीस पंद्रह जोड़ेंगे पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस और तिहत्तर जोड़ेंगे तो एक सौ आठ हो जाएगा, या कितना हो जाएगा, तीनों को जोड़े तो एक सौ आठ हो गया। एक सौ आठ में से क्या किए, सौ घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, आठ परसेंट हो जाएगा, यानी कि दोनों विषयों में फेल। तो आठ परसेंट ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। तो बताइए दोस्तों पेन उठाने की जरूरत है कि नहीं है? बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बीस पंद्रह तिहत्तर जोड़े एक सौ आठ होता है, एक सौ आठ में से आप सौ घटाएंगे तो आठ परसेंट हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। पेपर में दोस्तों आएगा इस टाइप के प्रश्न तो आप अच्छे से Solve भी कर लेंगे। दोस्तों इसमें और भी अलग अलग टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, उसको हम नेक्स्ट पार्ट में आपको बता देंगे।
अगर जो दोस्तों आपको ये सब प्रश्न अच्छे लगे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक भी किया करिए, शेयर भी किया करिए। और दोस्तों किसी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप नीचे जरूर कमेंट किया करिए कि किस टॉपिक से आपको क्वेश्चन पढ़ना है, उस टॉपिक को भी मैं एकदम बेसिक से बता दूंगा ताकि वो आपको भी किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी कि कैसे Solve किया जाता है। बहुत ही बेसिक से और बहुत ही अच्छे तरीके से बताऊंगा। अगर जो दोस्तों आपको प्रश्न अच्छे लगे हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। लाइक वाला सिंबल ऐसे बना होगा, शेयर वाला सिंबल ऐसे बना होगा दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करके फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो, शेयर इस वीडियो को जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोस की NOTIFICATION नहीं मिलती है, तो नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से SUBSCRIBE लिखा होगा दोस्तों, आप यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ जरूर जुड़ जाइए दोस्तों। और बगल में बेल आइकन का सिंबल बनेगा दोस्तों, बेल आइकन पे प्रेस करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे तो बेल आइकन ऐसे दिखने लगेगा दोस्तों। इससे क्या होगा दोस्तों, मैं जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो डालूंगा उसकी आप तक NOTIFICATION यानी आप तक मैसेज आएगा। तो दोस्तों SUBSCRIBE और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले Video में और भी महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।